बच्चों को विद्या बुद्धि प्राप्त करने के लिए एवं उनकी उन्नति के लिए इस दिन माता सरस्वती की पूजा आराधना ज़रूर करनी चाहिए। बसंत पंचमी के दिन सरस्वती माता की पूजा करने से काफ़ी लाभ प्राप्त होता है। ऐसा कहा जाता है कि माता सरस्वती शारदा, जिनको विद्या, संगीत, बुद्धि और कला की देवी कहा जाता है, उनका प्रगट बसंत पंचमी के दिन हुआ था। भक्तगण ज्ञान प्राप्त करने के लिए माता सरस्वती की पूजा आराधना करते हैं। जो माता सरस्वती का ध्यान पूर्वक पूजा भक्ति के साथ करता है, उन्हें माता बुद्धि, विद्या और ज्ञान देती हैं, क्योंकि ज्ञान की अधिष्ठित देवी माता सरस्वती है। आज के दिन जो भी विद्यार्थी विद्या, बुद्धि और ज्ञान प्राप्त करना चाहता है, वो विधि विधान से माता सरस्वती की पूजा अर्चना करे, जिससे उनकी विद्या और बुद्धि बढ़ती है। खासतौर पर विद्यार्थी वर्ग को इस दिन माता सरस्वती की पूजा ज़रूर करनी चाहिए और उन्हें अपनी प्रतियोगिता परीक्षाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए एवं विद्या बुद्धि का विकास करने के लिए माता सरस्वती की पूजा करनी चाहिए। जो विद्यार्थी पढ़ने में कमज़ोर हैं, वो बसंत पंचमी के दिन अपनी एक पुस्तक में मोर पंख ज़रूर रखें, इससे उनको लाभ होता है। दिन विद्यार्थी वर्ग कोई कॉपी और किताब ज़रूर खरीदे और हो सके तो अपने बच्चों की अच्छी पढ़ाई एवं बुद्धि के लिए गरीबों में कॉपी और पुस्तकों का उनके हाथों से दान कराए, इससे उन्हें काफ़ी लाभ प्राप्त होगा। पंचमी के दिन सभी लोग अपने घरों, ऑफ़िस, दफ्तरों में अपने कलम दवात की पूजा करते हैं, माँ सरस्वती की पूजा अर्चना करते हैं और उनसे ज्ञान मांगते हैं। माता सरस्वती की प्रतिमा को पीले रंग के कपड़ों में स्थापित करें। उनकी पूजा में रोली, मोली, हल्दी, केसर, अक्षत, पीले या सफ़ेद रंग के फूल, पीली मिठाई आदि चीज़ों का प्रयोग करें। इसके अलावा माँ को आपको सिंदूर चढ़ाएँ, श्रृंगार की सामग्री भी अर्पित करें। माँ के चरणों में गुलाल लगाकर उन्हें श्वेत रंग के वस्त्र भी अर्पित करें। पीले फूलों की माला पहनाएँ, पीली या सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएँ।